Hello student, very good morning to all of you. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप लोग सब अच्छे होंगे, घर में होंगे, सुरक्षित होंगे। तो बच्चे पार्टी, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं surface tension के बारे में। और surface tension is the most important topic जो कि आपका हर वक्त साथ देगा और हर वक्त काम आएगा जब तक आप लोग फ्लूइड पढ़ोगे, ठीक है। तो surface tension पढ़ने से पहले हम लोग बात कर लेते हैं कोहेसिव फोर्स क्या होती है और आपके पास एडहेसिव फोर्स क्या होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, कोहेसिव फोर्स है और हमारे पास क्या है, एडहेसिव फोर्स। हम लोग समझ लेते हैं बच्चा पार्टी कि कोहेसिव फोर्स कौन सी होती है और एडहेसिव फोर्स होती कौन सी है। चलिए देखो, जब भी कोहेसिव फोर्स की बात होती है तो ये वाली फोर्स होती है जो कि फ्लूइड में लगती है और एडहेसिव फोर्सेस भी आपकी फ्लूइड में लगती है। दूसरी बात, जब भी हम कोहेसिव फोर्स की बात करते हैं तो ये आपके पास ये वो वाली अट्रैक्टिव फोर्स होती है जो कि मॉलिक्यूल्स में लगती है और सेम सब्सटेंस में। इसका मतलब क्या हुआ, अगर आपके पास सेम सब्सटेंस है, आई रिपीट, अगर आपके पास सेम सब्सटेंस है और उनके पास ऑब्वियसली बात है जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो सेम सेम मॉलिक्यूल्स होंगे, सब सेम सब्सटेंस की बात हो रही है, तो उस वक्त आपके पास जो फोर्स लगती है वो लगती है कोहेसिव फोर्स। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं वाटर की बात करता हूँ, देखो जब आप पानी की ड्रॉप डालते हो तो पानी की ड्रॉप ऊपर की साइड ऐसे होती है और जैसे ही पानी ड्रॉप एक और डाल दी यहाँ पर तो क्या काम करती है, ये कुछ ऐसे मिल जाती है, एक एग शेप में हो जाती है, हो जाती है नहीं हो जाती है। तो इनके क्या हुआ, इनके जो मॉलिक्यूल्स है, ये वाटर मॉलिक्यूल्स है, ये भी वाटर मॉलिक्यूल्स है। जब ये दोनों वाटर मॉलिक्यूल्स है आपके पास तो ये दोनों क्या है, होमोजीनियस है। तो इसका मतलब क्या, जब ये दोनों सब्सटेंसेस, जब सिंगल सब्सटेंस होगा, सिंगल सब्सटेंस के जो मॉलिक्यूल्स हैं जो आपस में मिल जाएँगे, जिस वजह से मिले हैं या जिस फोर्स की वजह से मिले हैं, उसी फोर्स को हम कहते हैं कोहेसिव फोर्स। उसी फोर्स को क्या कहते हैं बच्चा पार्टी, कोहेसिव फोर्स कहा जाता है। तो एडहेसिव फोर्स देखो, डेफिनेशन अभी लिखते हैं। एडहेसिव फोर्स देखो, एडहेसिव फोर्स को समझने से पहले देखो ये ए डी लगा हुआ है ना, देखो यहाँ पे डी लगा हुआ है, तो डी का मतलब डिफरेंट। इसका मतलब क्या है, the force of attraction between the molecules of different substances. हमारे पास जब भी हमारे पास दो डिफरेंट सब्सटेंस होंगे, उनके मॉलिक्यूल जब फोर्स लगाएँगे एक दूसरे के ऊपर, तो आपके पास कौन सी फोर्स लगती है, एडहेसिव फोर्स लगती है, ठीक है जी। एडहेसिव फोर्स को समझ लें, डी है ना तो डिफरेंट, कोहेसिव है तो ऑब्वियसली बात है इसका अपोजिट क्या है, सेम। अब एडहेसिव की जब बात करते हैं तो सपोज करो मैं एक बाजार से लेके फेविक्विक लेके आया, जो पाँच रुपए की मिलती है फेविक्विक, और जब आप उसे हाथ पे चिपका लेते हो तो वो चिपक जाता है हाथ। अब देखो मेरे हाथ पे जो हाथ के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो अलग सब्सटेंस है मेरे पास, और जो मेरे पास फेविस्टिक है वो अलग होता है। तो जैसे ही मैं उसे क्लोज करूँगा, चिपकाऊंगा, तो क्या हो जाएगा, बिल्कुल चिपक जाएगा। तो यहीं से यही एडहेसिव फोर्स आपके पास होगी। एडहेसिव फोर्सेस आपके दो मॉलिक्यूल्स में लगती हैं या दो डिफरेंट सब्सटेंस के मॉलिक्यूल्स में लगती हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आपकी क्या लग जाती है, एडहेसिव फोर्स। फॉर एग्जाम्पल अगर बात करते हैं, देखो ये मेरे पास एक सरफेस है, ये मेरे पास एक सरफेस है, जैसे मैंने पानी के ड्रॉप इसके ऊपर डाली, एक ही ड्रॉप की बात करें तो क्या होती है, वो फैल जाती है, वो कुछ इस टाइप से हो जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपके पास जो फोर्स लग जाती है वो कौन सी लग जाती है, एडहेसिव फोर्स। आप लोग जब भी फेविकॉल बाजार से खरीदोगे तो फेविकॉल में एडहेसिव फोर्स की बात करता है, कभी देखना एडहेसिव फोर्स उसमें लिखा होता है, मोर मोर एडहेसिव इस टाइप का कुछ लिखा होता है, तो आप वो फेविकॉल पे देख लेना। क्यों? क्योंकि फेविकॉल जो होता है आपके पास अगर लकड़ी पे चिपकाते हो या फिर कहीं और चिपकाते हो तो बहुत ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर फोर्स ज़्यादा लगती है और दोनों एक दूसरे चिपक जाते हैं। अगर मैं और एग्जाम्पल लूँ, मेरे पास एक कागज़ है, कागज़ पे मैंने इंक डाल दी, कागज़ पर मैंने क्या कर दी, इंक डाल दी, तो इंक डालने के बाद क्या होता है, वह इंक इसे लग जाती है, चिपक जाती है। अब जब आप इसे धो भी लो या इसे हटाने की कोशिश करते हो तो ये हट नहीं पाती है इंक। तो इसका मतलब क्या, इंक के मॉलिक्यूल्स में और पेपर के मॉलिक्यूल्स में ये कौन सी फोर्स अप्लाई हुई, एडहेसिव फोर्स इसमें अप्लाई होगी। दूसरा और एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं, एग्जाम्पल और ले लेते हैं, बोर्ड, जो आपके क्लास का बोर्ड होता है, वो ब्लैक बोर्ड जो होता है आपके क्लास का, और चौक, ये चौक आपके पास अलग मॉलिक्यूल्स है, अलग सब्सटेंस है, और ये ब्लैक बोर्ड अलग सब्सटेंस है। तो इनके जो मॉलिक्यूल्स है वो क्या है, अलग अलग है। जब आप चौक से इस पे लिखते हो तो आसानी से लिखा जाता है और वो छप जाता है। तो इसमें क्या हुआ, एडहेसिव फोर्स ज़्यादा होगी, बात समझ आ गई। लेकिन जब कोहेसिव फोर्स की बात होती है, कोहेसिव फोर्स में आपका सेम मॉलिक्यूल्स में लगता है, जैसे पानी पानी में लग गया, ठीक है। और दूसरी बात देखो, जब मेरे पास एक ग्लास है, ठीक है, मेरे पास एक ग्लास है, आप लोगों ने वाटर ड्रॉप डाली, एक कुछ ड्रॉप डाली वाटर की इसके ऊपर, तो आप लोग देखोगे कि गिलास में कुछ इस टाइप से टपक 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 से चिपकता रहता है, फिर आखिर में गिलास में पानी यहाँ पर आ जाता है। ये देखो, जब ग्लास की बात करी और पानी की इसकी बात करी तो यहाँ पर देखो ये दोनों चिपक गए, तो इसका मतलब क्या, कौन सी फोर्स ज़्यादा होगी, एडहेसिव फोर्स ज़्यादा होगी, होगी नहीं होगी। लेकिन जब हम लोग किसी भी ग्लास में मरकरी डालते हैं, I repeat, किसी भी ग्लास में हम लोग मरकरी डालते हैं, तो मरकरी जब डालोगे ना तो वो बिल्कुल ही सटीक आती है, जितना गई ऊपर से आई उतना ही नीचे आती है, मतलब ग्लास के मॉलिक्यूल से वो चिपकती नहीं है। और जब ग्लास के मॉलिक्यूल से वो स्टिक नहीं होती है तो वो पूरा का पूरा जैसे आई थी ऊपर से ड्रॉप वैसे ही नीचे आ जाती है, यहाँ पर आ जाती है। इसका मतलब क्या है, मरकरी के मॉलिक्यूल्स ये चाहते हैं कि हम किसी से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ना करें, और जो करें वो हम अपने आप में ही करें, मतलब अपना परिवार खुद ही बनाए। सिंपल सी बात यह है, मरकरी ये चाहता है। तो इसका मतलब क्या, इस कंडीशन में जब मरकरी को ग्लास में डाला जाता है तो मरकरी जैसे ऊपर से डाला वैसे ही आए, लेकिन वाटर में यहाँ ड्रॉप कुछ चिपक जाते हैं जिसमें एडहेसिव फोर्स ज़्यादा होते हैं। लेकिन अब मरकरी के केस में कौन सी फोर्स ज़्यादा होगी, कोहेसिव फोर्स ज़्यादा होगी। बात समझ आई ना? तो ये दोनों में डिफरेंस होता है किस किस में, एडहेसिव फोर्स में और कोहेसिव फोर्स में। कोहेसिव फोर्स, अब हम डेफिनेशन लिख लेते हैं, definition of cohesive force.
कोहेसिव फोर्स की हम लोग डेफिनेशन लिख लेते हैं। क्या है इसकी फोर्स की डेफिनेशन, अभी हम लोगों ने बनाई है। क्या होता है? The force of attraction, the force of attraction, the force of attraction between, between molecules, between molecules, molecules में होंगे of same substances, of same substances. बात समझ आई? ये आपके पास कौन सी फोर्स होती है? कोहेसिव फोर्स होती है। अगर हम एडहेसिव फोर्स की बात करते हैं, बिल्कुल यही डेफिनेशन होगी, लेकिन सब्सटेंस क्या होंगे? डिफरेंट। इसमें हम लिख लेते हैं the force of attraction between molecules of होंगे ऑफ द डिफरेंट सब्सटेंसेस। बात समझ आ गई ना? तो ये आपके पास कौन सी होती है? एडहेसिव फोर्स। मैंने एग्जांपल देके आपको पूरा डिटेल में बता दिया है कि किस टाइप की आपके पास फोर्स होती है, कोहेसिव फोर्स क्या होती है और एडहेसिव फोर्स क्या होती है। अब हम सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आते हैं, जो कि हमारा मेन टॉपिक है आज का, जिसको हम बात करेंगे surface tension. आप लोगों ने देखा होगा, हम बात करेंगे किसके बारे में? Surface tension. आप लोगों ने देखा होगा जो आपके पास जो मॉस्किटोज होते हैं वो पानी के ऊपर तैर जाते हैं, ऊपर खड़े रहते हैं। यहाँ पर पानी है, नाली का पानी मान लो, और नाली के पानी जब, अ, रेस्ट पे रहता है, इक्विलिब्रियम पोजीशन पे रहता है, तो यहाँ मच्छर अगर बैठता है तो यहाँ बैठा रह जाता है, वो डूबता नहीं है, वो नीचे की तरफ नहीं जाता। लेकिन अगर मैंने और भी एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं कि पानी के का, एक कागज़ लिया, कागज़ के ऊपर मैंने एक सुई लगा दी, सुई जो आपका पिनअप होता है सुई, और जैसे मैंने कागज़ को उसके ऊपर रखा, कागज़ को हटा दिया, तो सुई यहाँ पर तैरती रहती है। ए, अब आप लोगों ने पढ़ा है, ऑब्वियसली बात है कि, अ, फ्लोटेशन में, प्रिंसिपल ऑफ फ्लोटेशन मैंने पढ़ा है कि डेंसिटी अगर जिस भी ऑब्जेक्ट की ज़्यादा होगी लिक्विड की डेंसिटी से, वो डूब जाएगा। और हमें पता है कि पिन की जो डेंसिटी होती है ना as compare to the liquid, वो ज़्यादा होती है, लेकिन फिर भी नहीं डूबता। ले-, और डूबेगा कब? जब आपके पास क्या होगा, ये बिल्कुल वर्टिकली रखा होगा। लेकिन कागज़ के ऊपर अगर आप रखोगे और पिन, अ, पिन उसके ऊपर रखोगे तो कागज़ को एकदम से हटा दोगे तो वो यहीं रहता है, पानी के सरफेस पे रहता है। प्रैक्टिकल करके देख सकते हो। तो ऐसा क्यों होता है कि भाई मच्छर ऊपर बैठ जाता है और स्टील की पेन ऊपर चले जाती है? और ऐसा क्यों होता है कि जब हम पानी लेते हैं, पानी के, अ, ऊपर धागा डाल दिया आप लोगों ने, कुछ इस टाइप से धागा डाल दिया, तो वो एक ऊपर इस टाइप की शेप नहीं लेता, थोड़ी देर बाद वो एक सर्कुलर शेप ले लेता है। ये धागा जो होता है वो एक सर्कल शेप ले लेता है। ऐसा क्यों होता है? तो ये होता है किस वजह से? Surface tension की वजह से। अब सवाल ये हुआ कि surface tension का मतलब क्या है, surface tension होता क्या है, उसे भी समझ लेते हैं, है ना, ध्यान से समझना। देखो सपोज करो कि मेरे पास एक लिक्विड है, मेरे पास एक बकेट है, बिल्कुल ध्यान से समझना है, डेफिनेशन अभी बनाते हैं इसकी। तो मेरे पास एक बकेट है, उसमें आपके पास क्या है, लिक्विड है।
ठीक है, यहाँ पर आपके पास लिक्विड है। अब जैसे ही मैं बात करता हूँ, एक एक मॉलिक्यूल्स की बात करता हूँ, मेरे पास एक मॉलिक्यूल्स है ये वाला। जब मेरे पास एक मॉलिक्यूल्स है, इसे मैं कुछ ही मान सकता हूँ ए बी सी डी। तो यहाँ पर आपके पास इसको कौन-कौन अट्रैक्ट करना चाहेगा, इसको ये वाली फोर्स, भाई हर एक लिक्विड एक दूसरे पार्टिकल को अट्रैक्ट करता है, अपनी तरफ लेके आता है। तो इसके ऊपर जो लगने वाली फोर्सेस होंगी, इस साइड से ये लगाएगा फोर्स, इस साइड से ये फोर्स लगाएगा, इस साइड से ये फोर्स लगाएगा, इस साइड से ये फोर्स, इस साइड से ये फोर्स, इस साइड से ये फोर्स, और इस डायरेक्शन है ये फोर्स। तो अब देखो कि जब आपके पास इधर के हर एक पार्टिकल इस पर आपके पास फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, तो इस पर नेट फोर्स कितनी हो गई भाई, ये इससे कैंसिल आउट, ये इससे कैंसिल आउट, ये इससे कैंसिल आउट, ऊपर वाले नीचे वाले से कैंसिल आउट। तो इसका मतलब क्या, इस जगह पर नेट फोर्स क्या हो जाती है, ज़ीरो हो जाती है। और बच्चा पार्टी, मैंने आप लोगों को बता रखा है कि जहाँ भी नेट फोर्स ज़ीरो हो जाती है तो वो पार्टिकल वहीं रहना पसंद करता है। अब जब पार्टिकल वहीं रहना पसंद करता है, इसका मतलब क्या, वो कौन सी एनर्जी स्टेट में होगा, वो लो एनर्जी स्टेट में होगा। मतलब उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी होगी उसकी लो पोटेंशियल एनर्जी होगी। मैंने आपको बता रखा है कि इस पूरे यूनिवर्स में, इस पूरे संसार में हर एक पार्टिकल कहाँ रहना पसंद करता है, वो एक लो एनर्जी स्टेट में रहना पसंद करता है। तो इसकी लो एनर्जी स्टेट, इस पार्टिकल की, इस मॉलिक्यूल्स की लो एनर्जी स्टेट कौन सी है, यही वाली है, पानी के नीचे। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि नेट फोर्स यहाँ पर ज़ीरो हो गई और इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, इसकी मिनिमम होगी, मिनिमम होगी, या फिर हम कह सकते हैं लो एनर्जी स्टेट होगी। बात समझ आई, लो एनर्जी स्टेट। लेकिन जब मैं पानी के सरफेस पे जाता हूँ, जब मैं पानी के सरफेस पे यहाँ जाऊँगा, इस पॉइंट पे जाऊँगा, तो यहाँ देखो इस पर ये फोर्स इस साइड से लगी, यस और नो, ठीक है, और इस पर इस फोर्स यहाँ से यहाँ लगी, इस डायरेक्शन में फोर्स लगी और इस डायरेक्शन में फोर्स लगी। क्या ऊपर के सरफेस से फोर्स लग रही है? फिलहाल नहीं, क्योंकि हम यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कंसिडर नहीं कर रहे। We have to consider only the force which are applied liquid on a particle. ठीक है, तो यहाँ पर आपके पास ये वाला है और इस डायरेक्शन में लगी, ये नीचे लगी, ये इधर लगी, ये इधर लगी, ये दोनों फोर्स एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाती है। अब जो रिजल्टेंट फोर्स आएगा इन दोनों का, वो कहाँ बनेगा, नीचे के साइड बनेगा। तो इसका मतलब क्या है कि जब कोई भी पार्टिकल ऊपर के सरफेस पे होगा तो यहाँ आपके पास जो फोर्स लगेगी, नेट फोर्स, उसकी डायरेक्शन क्या होगी, नीचे की तरफ, डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगी। यहाँ पर नेट फोर्स ज़ीरो नहीं होगी, क्यों? क्योंकि अभी ये वाली फोर्स, ये वाली फोर्स एक दूसरे से कैंसिल आउट नहीं हो रही है और इनको कोई कैंसिल आउट करने वाला भी नहीं। और क्यों नहीं करने वाला? क्योंकि ये पार्टिकल यहाँ नहीं, कहाँ पर है, इस सरफेस पर है। सवाल ये होगा जब नेट फोर्स इसके पास होगी तो यहाँ पर उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी? बच्चा पार्टी, इसकी पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर मैक्सिमम हो जाती है। That one is potential energy यहाँ पर मैक्सिमम हो जाती है। ऐसा क्यों हुआ कि जब ये पार्टिकल मिनिमम स्टेट में था तो ये मैक्सिमम स्टेट में हो गया? तो बच्चा पार्टी उसका एक रीज़न है, वो रीज़न ये है कि जब आ, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर आप लोग फोर्स फोर्स अप्लाई करते हो या फिर कोई वर्क डन करते हो, भाई मैंने आपको बता रखा है कि जब पोटेंशियल एनर्जी हर एक पार्टिकल की कहाँ पर मैक्सिमम होगी, जब आ, जब उसकी वर्क डन आप लोग करोगे और वो एक ऐसी एनर्जी स्टेट पे पहुंचेगा जहाँ उसकी एनर्जी क्या हो जाती है, मैक्सिमम हो जाती है। भाई यहाँ से मुझे इस पार्टिकल को मिनिमम एनर्जी स्टेट में मैक्सिमम एनर्जी स्टेट में लेके आना है तो मुझे कोई वर्क करना पड़ेगा और मैं वर्क जो करता हूँ इसको किसी ना किसी एनर्जी की फॉर्म में उसे मैं प्रोवाइड करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको हीट अप प्रोवाइड कर दूँ, मैं नीचे से इसको हीट प्रोवाइड कर दूँ तो इसके पास एनर्जी आ जाएगी और ये एनर्जी आने के बाद कहाँ रहना पसंद करेगा, यहाँ ऊपर जाना पसंद करेगा। क्यों? क्योंकि उसके पास एनर्जी ज़्यादा आ जाती है। अगर मैं एक लिमिट के हिसाब से उसे ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड कर दूं तो ये पार्टिकल इस सरफेस से कहाँ निकल जाते हैं, बाहर निकल जाते हैं और उसी को हम <coughs> सॉरी और उसी को हम इवेपोरेशन एनर्जी के नाम से जानते हैं, जाते हैं इवेपोरेशन एनर्जी, उसी को हम इवेपोरेशन एनर्जी के नाम से जानते हैं। लेकिन कुछ एनर्जी के लिमिट के बाद ही इवेपोरेशन एनर्जी होगी। क्यों? जब ये पार्टिकल कहाँ चले जाएंगे, एक वेपर की फॉर्म बन जाएंगे, लेकिन यहाँ पर ये सरफेस पे रहना ही चाहिए। तो अगर हमें फॉर एग्जांपल अगर इवेपोरेशन एनर्जी उन्हें 20 जूल की चाहिए तो इसको सरफेस पे रहने के लिए आधी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। <coughs> सॉरी, उसको सरफेस पे रहने के लिए आधी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। अगर इवेपोरेशन एनर्जी 30 जूल की चल रही है तो सरफेस पे कितनी होगी, 15 जूल की होगी। अगर इवेपोरेशन एनर्जी उसको 40 जूल की चल रही है तो उसका हाफ कितना होगा, 20 जूल की उसको सरफेस पे रहने के लिए चाहिए। बात समझ आई? तो यहाँ पर हम लोग <clears throat> जब कोई वर्क होगा इसके ऊपर, इस पार्टिकल के ऊपर कोई वर्क होगा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। कहाँ पर, सरफेस पर। बात समझ आई? आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जब हर एक पार्टिकल यहाँ से यहाँ पहुँचेंगे और यहाँ से यहाँ पहुँचेंगे, यहाँ से यहाँ, तो ये वापस कहाँ आना चाहेंगे, ये वापस नीचे वाले स्टेट में आना पसंद करेंगे। क्यों? क्योंकि उसकी लो एनर्जी स्टेट है। लेकिन जो इसके नीचे वाले पार्टिकल्स हैं वो कहाँ, कौन सी एनर्जी स्टेट में, वो ऑलरेडी लो एनर्जी स्टेट में, तो ये इसे आने देंगे क्या, नहीं आने देंगे। तो इसका मतलब क्या, कुछ ना कुछ पार्टिकल, हर एक पार्टिकल कहाँ रहना पसंद करेंगे, यहाँ पर रहेंगे।
यहाँ पर सारे के सारे एक दूसरे से अटैचमेंट रहेंगे। जब ऐसा होगा तो एक नई कंडीशन क्रिएट हो जाएगी। देखो यहाँ पर मैं अलग अलग कर लेता हूँ, ये देखो <clears throat> ये ऊपर पहुँच चुके हैं। अब ये कौन हम आ, आप लोगों ने टेंथ क्लास में पढ़ा था कि वॉल्यूम सरफेस एरिया वाला चैप्टर आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो सबसे छोटा सरफेस या सबसे छोटा वॉल्यूम किस शेप का होता है आप लोगों ने पढ़ा होगा। स्फीयर का सबसे छोटा वॉल्यूम होता है, जिसको आप लोगों ने पढ़ा था four upon three pi r cube, ये इसका वॉल्यूम ऑफ स्फीयर होता है। और हर कोई पार्टिकल जब किसी को एनर्जी को यहाँ प्रोवाइड करना पड़ेगा, अब सपोज करो कि मैंने आप लोगों को आ, कुछ ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड कर दी, मैंने 50 जूल की आपको एनर्जी प्रोवाइड कर दी, तो आप ये भी चाहते हो कि मेरा दूसरा काम भी हो जाए, मैं दूसरे अपने जितने भी आ, जितने भी मेरे अंडर में काम करने वाले हैं मैं उनको भी एनर्जी दे दूँ और कुछ एनर्जी मेरे पास बची रहे। तो इसका मतलब क्या होगा कि आप आ, आप कम से कम एनर्जी का यूटिलाइज करोगे और आपका काम भी हो जाए, ताकि आप वर्करों को या फिर अपने जूनियर को जो आपके अंडर में काम कर रहा है आप उसको एनर्जी दो और वो काम ज़्यादा से ज़्यादा करे। इसका मतलब क्या होगा कि आपके पास जो एनर्जी है आप उसे कम से कम यूटिलाइज करोगे, लेकिन जो काम मिलेगा आपको वर्क डन मिलेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाए। आप ऐसे चाहोगे। तो इसी तरीके से हर एक पार्टिकल भी यही चाहता है। वो क्या चाहता है कि मैं, मेरे पास जो एनर्जी आ रही है मैं उसको कम से कम यूज़ करूँ, और ताकि हर एक पार्टिकल ऊपर के सरफेस पे कहाँ जाए, यहाँ पर प्रेजेंट हो जाए। तो अब वो सरफेस की बात होती है कि कितनी सरफेस को वो रिक्वायरमेंट करेंगे। जो सरफेस होती है वो एक ऐसी शेप बनाना पसंद करते हैं जिसका सरफेस एरिया या जिसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा कम हो, और ऐसी कौन सा वॉल्यूम होता है, वो होता है स्फीयर। वो होता है कौन सी शेप, स्फीयर की शेप होती है। तो इसका मतलब क्या है कि हमें ये तो पता लग गया कि ऊपर जब जो पार्टिकल जाएँगे तो अपने आप को एक स्फीयर बना लेंगे या फिर एक सर्कुलर शेप बना लेंगे, और जिसकी वजह से वो ऊपर रहना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर एक टेंजेंशियल फोर्स अप्लाई होती है। अब देखो ये पार्टिकल है यहाँ पर, ये दूसरा पार्टिकल है, मैं अलग अलग बना देता हूँ। ये पार्टिकल इसके ऊपर फोर्स अप्लाई करेगा अटैचमेंट, और ये इसके ऊपर अप्लाई करेगा। ये पार्टिकल इसके ऊपर करेगा, ये इसके ऊपर, ये पार्टिकल इसके ऊपर करेगा, ये इसके ऊपर। ये जो सरफेस के ऊपर टेंजेंशियल फोर्स अप्लाई हो रही है, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, दूसरे को गांठ बांधे रखे हैं और अप्लाई कर रहे हैं, इसी सरफेस के टेंशन को ही, इसी सरफेस के टेंशन को हम surface tension के नाम से जानते हैं। बात समझ आई? इसी surface tension को हम surface tension के नाम से जानते हैं। ये कौन सी surface tension है जो कि ऊपर जब पार्टिकल पहुँच गए तो ये एक दूसरे के ऊपर अटैचमेंट वाली फोर्स अप्लाई करते हैं, और इसी को हम क्या कहते हैं, surface tension के नाम से जानते हैं। समझ आया ना बच्चा पार्टी surface tension? और जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है इस सरफेस पे उसे लाने के लिए, उसी एनर्जी को हम surface energy का नाम देते हैं, surface energy.
Surface energy का उसको नाम देते हैं। बात समझ आई, ये सुनो, ठीक है ना। तो दिमाग में रखना है सारे कॉन्सेप्ट। तो surface tension हमारे पास आ गया, surface energy भी हम लोगों ने समझ लिया। तो यहाँ बात करेंगे कि surface tension जो होगा आ, आ, उसको कम करने के लिए हमें क्या करना होगा। Surface tension को कम करने के देखो ये एक दूसरे से गांठ बांधे रखे हुए, मतलब एक दूसरे से कंबाइन है, हर एक सरफेस पर कंबाइन है, नहीं कंबाइन है। तो ये अपने आप को क्या करेंगे, वो पकड़ना चाहेंगे, एक छोटा सा एरिया कवर अप करना चाहेंगे, जिसकी वजह से जो धागा होता है, आप लोग पानी में कभी धागा डालना है इस शेप में, तो इस शेप में भी धागा डालोगे तो एक छोटी छोटी सरफेस बनाने की कोशिश करेगा, और वो सरफेस कैसी बनेगी आपकी, कुछ इस टाइप से बनेगी। आप प्रैक्टिकली एग्जाम्पल करके देख सकते हो पानी पर, ठीक है। तो आप कुछ भी करके देख सकते हो जो कि surface tension को आपको दर्शाएगा और आपको रिप्रेजेंट करेगा, surface tension को रिप्रेजेंट करेगा। अब आगे देखो, <clears throat> surface tension को कम करने के लिए हमें क्या करना होगा। यहाँ पर जब वो पार्टिकल ऊपर नीचे से ऊपर की साइड आ गए थे तो यहाँ पर वो एक दूसरे से चिपक गए थे, याद है, ये चिपक गए थे यहाँ से, और surface tension की वजह से। अब मुझे इनकी बॉन्डिंग को तोड़ना पड़ेगा, टेंशन को तोड़ना पड़ेगा, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं इसको हीट अप करूँगा। तो मैं जैसे ही टेम्परेचर ज़्यादा प्रोवाइड करूँगा, मैं टेम्परेचर को इंक्रीज़ करूँगा, ये जो surface tension है, surface tension को हम कैपिटल टी से डिनोट कर लेते हैं या फिर कैपिटल एस से, दोनों में से किसी से भी आप डिनोट कर सकते हैं। तो जैसे ही टेम्परेचर को आप लोग इंक्रीज करोगे, इसका टेंशन, इसकी जो गांठ बंधी हुई है वो एकदम से टूट जाएगी, ठीक है, जिसकी वजह से और ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करोगे, टेम्परेचर प्रोवाइड करोगे, तो ये क्या हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा, टूट के क्या हो जाएगा, वो इवेपोरेट हो जाएगा। तो surface tension को कम करने के लिए, अगर आपको surface tension को कम करना है तो आपको टेम्परेचर क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। तो surface tension को आप कम करना चाहते हो तो टेम्परेचर को बढ़ाना पड़ेगा और वाइस वर्सा। बात समझ आई? ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट था किसका, surface tension का। तो यहाँ से हमारे पास सारी डिटेल आ चुकी है, तो अब हम डेफिनेशन लिख लेते हैं surface tension की। चलिए लिखें डेफिनेशन, मैं लिख लेता हूँ the property of a liquid, यहाँ लिख लेते हैं हम लोग, बना लेते हैं the property, the property of a liquid, the property of a liquid at rest by virtue at rest by virtue of which, by virtue of which its free surface, its free surface behave like, behaves like a stretch, stretched membrane, free surface like a stretched membrane, stretched like a free surface like a stretched membrane under tension and tries to occupy, as small area as small area is as possible as possible is called surface tension, is called surface tension. बात समझिए बच्चे पार्टी, ठीक है ना। तो ये हमारे पास डेफिनेशन है, the property of a liquid at rest by virtue of which its free surface behave like a stretch. Stretch membrane क्यों कहा गया है इसे? क्योंकि आ, ये जो देखो मेरे पास ये वाली सरफेस थी, मैंने धागा डाल दिया तो ये कौन शेप में लेके आ गया, सर्कुलर शेप में लेके आ गया, ठीक है। तो वो स्ट्रेच हो रहा है, अपने आप को स्ट्रेच कर रहा है अंडर टेंशन, जब उसके ऊपर टेंशन लग रही है, और tries to occupy a small area as possible is called surface tension. बात समझ आई ना। तो ये हमारे पास surface tension है और surface energy का हमने कॉन्सेप्ट पढ़ लिया। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आगे डिटेल में पढ़ेंगे surface energy को कैसे मेजर करते हैं, surface tension को कैसे मेजर करेंगे, वो सब हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए इतना रखते हैं, घर में रहो, सुरक्षित रहो। जय हिंद, जय Bharat, take care, have a nice day, bye bye.